अब बेटा हमारा क्वेश्चन एट है, क्वेश्चन एट जो है क्वेश्चन सेवन की ही तरह सेम है। तो यहाँ दिया गया है statue one point six tall stand on the top of a pedestal from a point on the ground. The angle of elevation of the top of the statue is 60 degree and from the same point the angle of elevation of the top of the pedestal is 45 degree. मतलब यहाँ क्या कहते हैं बेटा, कोई पेडेस्टल है उसके ऊपर एक स्टैचू बना हुआ है। तो यहाँ पे बोल रहा है कि जब एंगल ऑफ एलिवेशन जो है, जब क्या कहते हैं स्टैचू को देख रहा है तो वो 60 डिग्री पे है, जब स्टैचू के टॉप को देख रहा है तो 60 डिग्री का एंगल बना रहा है, और जब क्या कहते हैं पेडेस्टल के टॉप को देख रहा है तो 45 डिग्री का एंगल बना रहा है। तो यहाँ पे find the height of the pedestal, यहाँ पे पेडेस्टल की जो है हाइट पूछ रहा है। तो यहाँ पे हम बनाएँगे बेटा, ये हमारा ग्राउंड हो गया, ये हमारा ग्राउंड हो गया, यहाँ पे ये एक कोई पेडेस्टल है और इसके ऊपर क्या कहते हैं बेटा एक स्टैचू बना हुआ है, यहाँ पे एक स्टैचू बना हुआ है। तो जो पेडेस्टल की हाइट क्या कहते हैं ये हाइट है, इसको क्या दिया, इसको हमें नहीं पता है, ये पेडेस्टल है, ये हमारा पेडेस्टल है बेटा, पेडेस्टल है यहाँ से यहाँ तक। और क्या कहते हैं ये जो है स्टैचू है, ये जो है स्टैचू है, स्टैचू जो स्टैचू है बेटा इसकी हाइट जो है हमें दिया गया है कितना, 1.6 मीटर टॉल, ये 1.6 मीटर है बेटा। अब क्या होता है पेडेस्टल की हाइट को हम क्या कहते हैं यहाँ से यहाँ तक की हाइट को हम एच मान लेते हैं। अगर हम टोटल हाइट यहाँ के देखें तो हमें क्या मिल जाएगी, यहाँ से यहाँ तक की टोटल हाइट हम इसको ऐड कर देंगे तो क्या हो जाएगा H plus one point six, H plus one point six हो जाएगा। अब बात कर रहा है बेटा कि यहाँ से किसी पॉइंट से जब वो पेड़ क्या देख रहा है, from a point on the ground the angle of elevation of the top the statue of the sixty, मतलब जो स्टैचू के टॉप को देख रहा है यहाँ पे तो 60 डिग्री का एंगल बना रहा है। फिर देख रहा है and from the same point, मतलब इसी पॉइंट से फिर वो देख रहा है point the angle of elevation of the top of the pedestal is 45 degree. जब वो पेडेस्टल के मतलब यहाँ पे इस पॉइंट से इस पॉइंट पे देख रहा है तो 45 डिग्री का एंगल बना रहा है, मतलब 45 और यहाँ पे 60 डिग्री का एंगल बना रहा है। तो अगर बेटा यहाँ पे हमें, अगर हम ये हो गया हमारा, और यहाँ स्टैचू की हाइट हमें दिया गया, पेडेस्टल की हाइट बेटा पूछ रहा है, तो यहाँ हम लिखेंगे ए हमारा ए पॉइंट हो गया, B C and D point, D point हो गया, ये हमारा ग्राउंड है बेटा, ये ग्राउंड है, ग्राउंड है। तो यहाँ पे क्या कहते हैं अगर हम 45 डिग्री की बात करें तो इसके लिए जो क्या कहते हैं परपेंडिकुलर होगा वो हमारा कितना होगा, बी से सी तक होगा, और बेस जो होगा हमारा ये ग्राउंड सबके लिए दोनों के लिए सेम होगा, दोनों ट्रायंगल के लिए बेटा। अगर टेन सिक्सटी की बात करें तो उसके लिए जो हमारा एंगल मतलब परपेंडिकुलर होगा ये टोटल होगा, मतलब कि ए से सी तक होगा। तो यहाँ पे हम क्या लगा सकते हैं, परपेंडिकुलर अपान बेस हमें पता है, तो यहाँ पे हम लगाएँगे बेटा टेन। पहले हम लिखेंगे हमने यहाँ पे क्या माना है, पेडेस्टल की हाइट को हमने एच माना है, तो लिखेंगे let, let the height of, height of the pedestal, of the Pedestal V H H metre, इसकी हाइट को हमने एच मीटर माना बेटा। तो यहाँ पे हम बात करेंगे इन ट्रायंगल, पहले हम बड़े वाले ट्रायंगल की बात करेंगे, A C D, in triangle A C D, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा टेन सिक्सटी डिग्री, फिर परपेंडिकुलर अपान बेस, परपेंडिकुलर हमारा बेटा टोटल होगा, मतलब कि ए से सी तक, और बेस हमारा क्या होगा बी से सी से डी तक, ये हमारा टोटल बेस तो दोनों के लिए सेम ही है बेटा। तो यहाँ टेन सिक्सटी की वैल्यू क्या होती है under root three equal to A C की वैल्यू हमें क्या मिली है H plus one point six upon C D हमें नहीं पता है तो इसको हम ऐसे ही लिख लेंगे सी डी। तो यहाँ से बेटा हम क्या करेंगे, सी डी की वैल्यू हमें क्या मिल जाएगी, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा H plus one point six upon under root three. अब इसको हम बेटा इक्वेशन फर्स्ट मान लेते हैं, ये हमारा इक्वेशन फर्स्ट हो गया। अब हम क्या करेंगे, अब छोटा वाला जो ट्रेंगल है, ट्रेंगल फोर्टी फाइव जो है बी सी डी, इस ट्रेंगल की बात करेंगे तो हो जाएगा in triangle B C D tan forty five, tan forty five degree, इसके फोर्टी फाइव डिग्री, इसके लिए परपेंडिकुलर अपान बेस हमारा परपेंडिकुलर क्या होगा बेटा बी से सी तक होगा, B C upon C D. तो यहाँ पे बेस हमें फोर टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू क्या होती है बेटा वन होती है, ये वन होगा। अब बी सी की वैल्यू हमें क्या हमने यहाँ माना है एच माना है, तो एच अपान सी डी हो गया। तो जब क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे C D equal to H, मतलब कि ये हमारा इक्वेशन सेकेंड आ गया। इक्वेशन सेकेंड में हमें बता रहा है बेटा कि जो हमारा बेस है वो क्या कहते हैं पेडेस्टल के इक्वल है, पेडेस्टल की हाइट के इक्वल है। तो यहाँ पे C D equal to H आ गया। अब इस वैल्यू को हम ये क्या कहते हैं सी डी की वैल्यू जो है इक्वेशन फर्स्ट में पुट कर देंगे, लिखेंगे putting the value in equation first, putting the value in equation, in equation first. तो इस वैल्यू को हम इक्वेशन फर्स्ट में पुट कर देंगे तो सी डी की जगह हम क्या लिख देंगे एच लिख देंगे, H equal to H plus one point six upon under root three, under root three है। अब यहाँ पे बेटा हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे, एच मान वन मान के हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या आ जाएगा under root three H equal to H plus one point six, ये under root three H plus one point six आ गया बेटा। तब हम यहाँ क्या करेंगे under root three H, H को हम इधर ले आएंगे तो हमारा माइनस एच हो जाएगा वन पॉइंट सिक्स, एच यहाँ कॉमन ले लेंगे तो क्या हो जाएगा under root three minus one equal to one point six. तो एच की वैल्यू हमें क्या मिल जाएगी H equal to one point six upon under root three minus one, हमें एच की वैल्यू मिल गई। अब क्या कहते हैं इसके देखो बेटा डिनोमिनेटर में हमें क्या मिल रहा है इरेशनल नंबर मिल रहा है, और इरेशनल नंबर हमें यहाँ पे नहीं लाना, तो हम क्या करेंगे इरेशनलाइज करेंगे। इरेशनलाइज करने के लिए क्या करेंगे, जो नीचे रहेगा उसी से अगर यहाँ पे माइनस है तो प्लस, अगर प्लस है तो माइनस करके हम उससे इरेशनलाइज कर देंगे। तो one point six upon under root three minus one into under root three plus one Under root three plus one कर देंगे। तो हमें यहाँ क्या मिल जाएगा, एच इक्वल टू यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे बेटा तो हो जाएगा one point six under six अब फिर under root three plus one, इसको हम ऐसे ही रहने देंगे। और यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, ये A minus A, A minus B A plus B का फार्मूला बन गया। क्या हो जाएगा, A square minus B square, तो ए स्क्वायर जब माइनस बी स्क्वायर हो जाएगा तो यहाँ बचेगा हमारा थ्री माइनस वन, तो एच इक्वल टू क्या हो जाएगा वन पॉइंट सिक्स ब्रैकेट में under root three minus one upon two. जब हम यहाँ बेटा टू से इसको डिवाइड कर देंगे तो एच की वैल्यू हमें क्या मिल जाएगी, एच इक्वल टू मिल जाएगा पॉइंट एट ब्रैकेट में under root three minus one one. तो ये हमारा एच की वैल्यू आ गई, एच की वैल्यू यहाँ हम जीरो लगा देंगे, zero, zero point eight under root three minus one metre में आएगा बेटा, इसको मीटर में लिख लीजिएगा, यहाँ पे हमारे पास जगह नहीं है। तो ये हमारा बेटा क्वेश्चन नंबर एट था, क्वेश्चन एट हम सॉल्व कर लिए हैं। अब हम क्वेश्चन नाइन सॉल्व करेंगे।